नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है Career Couch with Shubhankar पर। दोस्तों, जब हम करियर की बात करते हैं या शिक्षा की बात करते हैं तो हम उन चुनौतियों की भी बात करते हैं जो शिक्षा के दरमियान सिर्फ बच्चों को ही नहीं, संस्थाओं को भी उन चुनौतियों से निपटना पड़ता है। सबसे बड़ी जो चुनौती इस दरमियान में जो उठी, मैं पोस्ट कोविड की बात कहूं या इस दशक की शुरुआत की बात कहूं, तो कहीं ना कहीं पूरा जो सिस्टम है, ये जो पूरी जो शिक्षा प्रणाली है, उसमें एक बहुत बड़ा बदलाव आया। पहले का जो सिस्टम था वो धीमे-धीमे अब एक नए प्रणाली को अडेप्ट करता चला आ रहा है। क्या अडेप्टेशन है? अडेप्टेशन ये है कि न सिर्फ कोर्सेस में बदलाव किए गए, न सिर्फ नए कोर्सेस को लाया गया, बल्कि जो एग्जिस्टिंग जो सिनेरियो था एजुकेशन का, जो लेसन्स प्लान हुआ करते थे, उन सब में भी बहुत बड़ा बदलाव देखा जा रहा है। किसी भी बदलाव के लिए एक समय अवधि की दरकार होती है, जिस दरमियान में वो जो सिस्टम है वो चलते चलते वो खुद ब खुद उस प्रणाली को लोग अडेप्ट करने लग जाते, समझ जाते। लेकिन फिलहाल समस्या ये है कि पूरी तरीके से ना बच्चे इस चीज को समझ सकें, ना संस्थाएं इस बात को समझ सकें कि एक्चुअली प्रणाली को बनना कैसा है। कुछ चीजें देखी गई, जैसे इतिहास जैसे सब्जेक्ट्स में भी बदलाव किया गया। मैं ये बात नहीं कहूंगा क्योंकि ये बात थोड़ी कहीं ना कहीं राजनीतिक हो जाती है अगर मैं इस बात को कहूं कि नहीं इतिहास को बदला जा रहा है। पर हाँ, सब्जेक्ट्स में, चैप्टर्स में, सोच में वो अंतर अब धीमे-धीमे दिखाई दे रहा है। कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जो इन डेप्थ एनालिसिस पर बढ़ोतरी आ रही है, कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जिसको कंसोलिडेट करके मिला दिया जा रहा है। प्रैक्टिकल्स के ऊपर अब बहुत ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। इसी तरीके से स्किल डेवलपमेंट, ताकि शुरू से जो है बच्चों के दिमाग में वोकल स्टडीज की तरफ उनका दिमाग खुला रहे, इसलिए NEP में ऐसे कई प्रावधान लाए गए, जैसे नो बैग्स डे, ये सारी चीज़ों को नए तरीके से लाया गया। लेकिन सवाल ये है, क्या स्कूल्स इसको आसानी से चला पा रही हैं? क्या वाकई आपके बच्चे को वो जो आ, इसका जो फायदा जो मिलना चाहिए था, क्या वाकई इसका लाभ मिल पा रहा है? तो इन सब बातों को जानने के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में जिनको आमंत्रित किया है वो है डॉक्टर प्रेरणा मित्रा। डॉक्टर प्रेरणा मित्रा जी हाँ, लखनऊ के GDGoenka स्कूल की प्रिंसिपल हैं और इसके साथ-साथ वो एक बहुत ही अव्वल दर्जे के एजुकेटर भी हैं।
बात हम जब एजुकेटर की करते हैं उसका मतलब ये होता है कि जब आप उस पूरे तरीके से एक प्रणाली में घुसे रहते हैं, अलग-अलग जगहों से आप जब संबंध रखते हैं, right from army schools to public schools to private schools, जिन्होंने ये सारी चीज़ें देख रखी है, जिनको ये पूरा सिस्टम अब बहुत अच्छे तरीके से, अ, उनके रगों में समा चुका है, तो मेरे ख्याल से ये सब जवाब प्रेरणा मैम सबसे अच्छा दे सकती हैं। तो चलते हैं, बात करते हैं डॉक्टर प्रेरणा मित्रा से। प्रेरणा मैम, आपका हमारे स्टूडियो पे, हमारे Career Couch के इस प्लेटफॉर्म पे बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you Shubhankar ji.
ma'am, सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा कि आप इतने सारे स्कूल से होते हुए, आर्मी का बैकग्राउंड आपके पास रहा है, उसके बाद आपने थोड़े पब्लिक स्कूल्स पर भी आपने फिर, अ, अ, काम किया, उसके बाद यहाँ इस सफ़र यहाँ तक का कैसा रहा वो थोड़ा सा बताएं पहले।
देखिए, सबसे पहले मैंने अपना करियर जो है 1989 से स्टार्ट किया था एज अ टीचर एंड उस समय मैं प्राइवेट स्कूल में थी एंड uh, उसके बाद जो है मैं आर्मी स्कूल में आई as a principal and army public school में मैंने मोर देन अ डेकेड काम किया है।
उसमें आपको अवार्ड भी मिला था इसलिए, हाँ, right, you got a commendation letter,
अवार्ड भी मिला था और yes, I got Chief of Army Staff commendations as well as Army Commander commendation. इसके अलावा मुझे नेशनल अवार्ड मिला सीबीएसई से in the year 2019 और धीरे धीरे I never looked back, कभी भी मैंने पीछे मुड़ के नहीं देखा और मैंने सोचा कि नहीं, for me you know it's ना never ending story.
wow,
So finally I got the opportunity to work in the most branded school and the most prestigious school, uh, the topmost, the topmost school of Lucknow, CBSE, that was GD Goenka Public School.
right.
So it has been uh, over 33 years that I have been in the field of education and I've got the बहुत अच्छा experience रहा हमारा और both uh, the semi-government as well as the private schools.
Ma'am, आपने जब इतना बड़ा, आपने कहा कि, अ, आप right from army public school to, uh, government schools, फिर आपने अब आप जीडी गोयनका में आप आ चुके हैं, आपने इतना बड़ा जो सफ़र जो तय किया, क्या डिफरेंस लगता है ये 33 साल में इतने सारे इंस्टीट्यूशंस, इतने सारे स्कूल्स में, तो आपको ये चेंज लेते वक्त आपको क्या चैलेंज लगा और क्या एक अनु, आपका अनुभव कैसा रहा?
Uh, देखिए, uh, uh, ये चैलेंज जो है सिर्फ मुझे लगता है कि uh, हर व्यक्ति की अपनी सोच है।
जी।
अगर हम यही चैलेंज को एक अपॉर्चुनिटी लेके चलते हैं या एक लर्निंग लेके चलते हैं तो मुझे लगता है कि फिर वो चैलेंज नहीं लगता है।
हमने जो सफ़र अपना तय किया था प्राइवेट स्कूल से, फिर हम सेमी गवर्नमेंट स्कूल में गए, तो आ, मुझे फिर मैं प्राइवेट में आए तो मुझे लगा कि कहीं ना कहीं ना जो हमारा मेन जो लक्ष्य है, एक कॉमन चीज़ जो मुझे दिखी वो है कि हर शिक्षक जो है, हर एजुकेशनिस्ट जो है, वो सिर्फ एक पर्पस के लिए वो स्कूल में है, वो है बच्चों के
हम्म। हाँ, एजुकेशन या शिक्षा के लिए, बिल्कुल सही बात है, उज्जवल भविष्य के लिए।
उज्जवल भविष्य के लिए, उनकी शिक्षा के लिए, उनके उज्जवल भविष्य के लिए। और अगर मैं बात करूं कुछ डिफरेंस था, और देखिए हर स्कूल की फंक्शनिंग होती है, हर विद्यालय की जो फंक्शनिंग होती है वो अपने में यूनिक होती है, तो चाहे वो प्राइवेट हो चाहे पब्लिक हो, और उनके जो फंक्शनिंग लेवल्स होते हैं, उनके जो तरीके होते हैं काम करने के, अपने जो सिस्टम हैं, अपने जो पॉलिसीज़ होती हैं स्कूल की, विद्यालय की, वो भिन्न होती हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो उसी हिसाब से हमें उसको एक नदी के बहाव की तरह हमें लगता है उसको लेके चलना है और उसमें हमें नाव अपनी रख के उसमें सवारी करनी है।
जी, वो इसी पे खेते चलना है। राइट राइट, बिल्कुल सही बात है।
जी जी बिल्कुल।
तो खैर आपने बहुत ही डिप्लोमेटिकली इसको हैंडल किया कि भाई जो सफ़र सरकारी संस्थाओं से लेके आप अगर निजी संस्थाओं तक आते हैं तो उसमें आपको क्या एक प्रभाव देखने को मिलता है। पर मैम एक सवाल तो जरूर बनता है
हम्म हम्म
कि अगर अंतर नहीं होता
हम्म
तो इन दोनों जगहों के जो फीस में जो अंतर होता तो वो नहीं रहता, राइट?
बिल्कुल।
इसमें सबसे बड़ा जो अंतर दिखाई देता है वो गवर्नमेंट स्कूल्स या आर्मी जैसे एक और नेशनल स्कूल्स में और एक प्राइवेट स्कूल में एक बहुत बड़ा अंतर आ जाता है।
हम्म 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 बिल्कुल।
तो इस अंतर के पीछे कारण क्या है, मतलब ये अंतर क्यों आता है? ठीक।
अगर मैं बात करूं आर्मी पब्लिक स्कूल के फ़ीस स्ट्रक्चर की, तो उनकी फ़ीस स्ट्रक्चर जो है कंपैरेटिवली रिलेटिवली वो कम इसलिए होती है क्योंकि वहाँ पर हम जवान के बच्चों को शिक्षा प्रदान कर रहे हैं, तो वहाँ हम जवान के बच्चों को शिक्षा देते हैं और वो सैनिक, वो जवान जो देश के खातिर जो है रिमोट एरियाज़ में कहाँ पे कहीं कहीं भी अपने इतनी चैलेंजिंग सिचुएशन में वो ड्यूटी करते हैं।
हम्म हम्म हम्म
और अगर हम बात करते हैं प्राइवेट स्कूल्स की, तो ऑफ कोर्स वहाँ को के ब्रांड की बात करें तो उस हिसाब से फ़ीस स्ट्रक्चर जो है कंपैरेटिवली ज़्यादा होता है, इसलिए क्योंकि वो लोग अपने इतनी फैसिलिटीज़ देते हैं अपने विद्यालय में, चाहे वो शिक्षक को हो चाहे वो बच्चों को हो, इन्हीं सब फैसिलिटीज़ के कारण मुझे लगता है वो विद्यालय जो हैं वो डिज़र्व भी करते हैं, क्योंकि जिस हिसाब से उनके एक्सपेंसेस हैं, उन्हें अपना बजट भी बनाना होता है, अपने उनको प्रॉफिट और लॉस को वे भी करना होता है, तो मुझे लगता है कि उतना तो वो सब्सटैंशिएट करते हैं कि अपने फ़ीस स्ट्रक्चर को वो स्लाइटली हाई रख के बच्चों को वो सुविधाएं देते हैं और चाहे वो हो कुछ इनोवेटिव लैब्स हों, चाहे उनके पास एसी रूम्स हैं, एसी बसेस हैं और बहुत सारे एक्सपेंसेस हैं, सैलरीज हैं, टीचर्स को उन्होंने डिस्पर्स करनी है। तो ये सब हम देखते हैं कि ये बहुत ही एक रीजनेबल डिफरेंस होता है एक प्राइवेट और पब्लिक स्कूल्स में।
तो मैम इसी के साथ फिर सवाल वहीं पे आके खड़ा होता है कि फिर जब हम अफोर्डेबल एजुकेशन की बात करते हैं तो अफोर्डेबल एजुकेशन कहाँ चला जा रहा है?
हम्म हम्म हम्म। देखिए, अफोर्डेबल एजुकेशन अगेन वो डिपेंड करता है एक पेरेंट्स के ऊपर। अगर वो पेरेंट्स ये सोच ले कि जब वो बच्चे को किसी विद्यालय में भेजता है शिक्षा के लिए तो इन द लॉन्ग रन वो उसके लिए एक इन्वेस्टमेंट है, वो उसका एक खर्चा नहीं है।
हम्म।
जब वो बच्चे को किसी विद्यालय में भेजेगा, एक अफोर्डेबल और qualityeducation जब उसको मिलेगी तो मुझे लगता है कि वो बच्चों के लिए फ्यूचर के लिए बहुत लाभदायक होगी और पेरेंट्स जो हैं उनको लॉन्ग रन में उसका फ़ायदा मिलेगा।
चलिए मैं आपकी ये बात भी मान लेता हूँ, लेकिन फिर दोस्तों बात वही आती है कि अफोर्डेबल एजुकेशन कहने का मकसद यही होता है कि जो मध्यम वर्गीय जो परिवार होते हैं, अ, आज के दिन में हर तरीके से खर्चे बढ़ रहे हैं, अ, महंगाई जो है वो अपने चरम तक पहुंच चुकी है और उस महंगाई के दरमियान अगर शिक्षा के ऊपर भी खर्चा अगर बढ़ता नजर आता है तो वो अपने आप में किसी भी परिवार के लिए बहुत बड़ी चुनौती होती है। मैम देखिए, एक बात तो है, अगर आप ये कहें कि भाई सर्वांगीण विकास के लिए, ऑलराउंड डेवलपमेंट के लिए
हम्म हम्म।
ज़्यादा एक्सपेंस किया जाए तो बच्चों को अच्छा ऑलराउंड डेवलपमेंट मिलेगा, और अगर भाई उसको अगर आप कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं तो कहीं ना कहीं क्वालिटी ऑफ एजुकेशन भी कॉम्प्रोमाइज़ होता है, जहां तक आपने ये पिछली बात को कही।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसका मतलब तो ये है कि हम सरकारी संस्थाओं से कभी एक अच्छे शिक्षा की उम्मीद कर ही नहीं सकते कभी। क्या ऐसा है?
नहीं नहीं, मैं बिल्कुल इस बात से सहमत नहीं हूँ। अ, मुझे लगता है कि अ, सरकारी और अगर हम कहें नॉन गवर्नमेंट स्कूल्स हैं तो अ, सरकारी में हम कहेंगे कि वो सेल्फ फाइनेंस नहीं है और जो सेल्फ फाइनेंस स्कूल्स हैं उनको अपने सारे एक्सपेंसेस वही वहीं से उनको निकालने होते हैं जो उनको मिल रहा है वो बच्चों की फ़ीस के थ्रू। और ऑफ कोर्स I think ये सभी जानते हैं कि कहीं ना कहीं गवर्नमेंट एडेड स्कूल्स जो हैं उनको एड मिलती है गवर्नमेंट से, तो वो उसको अफोर्ड कर सकते हैं, चाहे वो उनके जितने भी एक्सपेंसेस हों, बच्चों की सुख सुविधाएं हैं स्कूल में उनको जो देनी है, चाहे शिक्षा के उनकी सैलरी है वो मिलती है।
हम्म।
तो ये सिर्फ डिपेंड करता है कि जितने भी स्कूल्स यहाँ पर हैं वो हम किस तरीके से उनको मॉनिटर करेंगे कि वो qualityeducation उस स्कूल में लागू है और वो स्कूल में इम्प्लीमेंट हो रही है वो qualityeducation.
बिल्कुल, बिल्कुल सही बात है। बहुत अच्छी बात मैम। यहाँ तक तो बात संस्थागत बातें हम लोगों ने की, जहाँ पे कि संस्थाओं की अपनी जो एक अपना जो एक तरीका रहता है, अपनी एक नीति रहती है, वो कैसे करके तैयार होती है, बच्चों को एजुकेशन को हम अफोर्डेबल बना के कैसे पहुंचाएं, हमने उन बातों पे अभी बातचीत करने की कोशिश की। अब आते हैं शिक्षा जो बच्चों को उपलब्ध की जा रही है।
बिल्कुल।
मैम, अब पूरी जो शिक्षा प्रणाली है इसमें एक बहुत बड़ा बदलाव आ रहा है। दशक का शुरुआत बहुत अच्छा नहीं रहा। शुरू होते ना होते ही ये कोविड नामक एक भयावह राक्षस का वो जो प्रभाव पड़ा, तो आपने देखा कि धीमे धीमे उस प्रभाव में कई स्कूल्स, कॉलेजेस, प्राइवेट कॉलेजेस सब बह गए, कई निजी संस्थाओं को बंद तक करना पड़ा।
बिल्कुल।
चैलेंजिंग सिस्टम था, इसमें कोई कुछ नहीं कर सकता था, किसी को नहीं पता था कि कोविड से जूझा कैसा जाए, चाहे वो सरकार हो चाहे गैर सरकार हो। इसी दरमियान में एकदम से पूरी सिस्टम में तब्दीली लाना, education system को झकझोर देना, तैयारी नहीं थी, लोग समझ नहीं पा रहे थे। जो शिक्षा संस्थाएं हैं वो अपने आप को एडेप्टेबिलिटी के लिए इधर-उधर ताक रही थी। ऐसा नहीं लगा कि कुछ जल्दबाजी में हो गई, चीजें बहुत जल्दबाजी में चेंज कर दी गई। NEP लागू किया, अभी तक स्कूल्स को यह नहीं पता है कि NEP के तहत जो सब्जेक्ट जो लाए गए हैं उसके सब्जेक्ट कोड्स क्या हैं, लोगों को वो तक नहीं रट पाया है। और उस दरमियान में हम कई चीजें बदलाव लाना चाहते हैं। नो बैग्स डे, पता नहीं है नो बैग्स डे में करना क्या है। तो मैम, ये जो सिस्टम बदला जा रहा है, क्या ये जल्दबाजी का नतीजा है?
Uh, मुझे लगता है जब पैंडेमिक पैंडेमिक के बाद जब ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी चौंतीस साल के बाद जब रोल आउट हुई तो इसका लक्ष्य ये नहीं था कि इमीडिएटली इसको जो है हमें एग्जीक्यूट करना है या अप्लाई करना है।
जी जी।
ये बहुत सोच समझ के बहुत सारे एजुकेशनिस्ट, एक स्टीयरिंग कमेटी बनी जिसमें ये प्रॉपर इसका ड्राफ्ट बना पहले, और ड्राफ्ट के बाद भी मुझे लगता है डेढ़ साल बाद जो है इसको फाइनल जो है ग्रीन सिग्नल मिला नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को। और जितने भी इसके फीचर्स थे, इससे पहले मैं ये बताना चाहूँगी कि मेरे हिसाब से as educationist national education policy जो है एक बहुत ही बड़ा समंदर है और इस समंदर में हमें लगता है धीरे धीरे जो है डुबकियाँ लगानी है।
हम्म हम्म
और ये जो ड्राफ्ट जब बना और इसके बाद जो है इसका फाइनल जो है इसको ग्रीन सिग्नल मिला, इसके बाद जो है वन बाय वन एक स्टेप बाय स्टेप इसके ऊपर हम लोग जो है बहुत ही एनालिसिस कर रहे हैं। और गवर्नमेंट भी ये कहता है या सीबीएसई कहता है, मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी भी यही कहती हैं कि इसका जो हमारा टारगेट है पूरी तरह हंड्रेड परसेंट इसका जो कंप्लीशन होगा वो है ट्वेंटी थर्टी में।
ओके ओके।
तो इसको धीरे धीरे जो है स्कूल्स जो हैं इसको एब्जॉर्ब कर रहे हैं और धीरे धीरे मुझे लगता है स्टेप बाय स्टेप इसका जो एग्जीक्यूशन होगा। और अगर मैं बात करूं कुछ फीचर्स की नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की, जैसे कि अभी स्टार्टिंग में हमने लिया है ई सी सी ई यानी कि अर्ली चाइल्डहुड केयर।